हेलो फ्रेंड्स, welcome है आप सभी का मेरे यूट्यूब channel पर। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है engineering materials में काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके मैं आज फिर से आपके लिए आया हूँ, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे wrougth iron का जो उत्पादन रूपरेख है उसके बारे में। ये जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये आपका 2016 की परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो काफ़ी इम्पोर्टेंट आपके लिए आज का वीडियो होने वाला है। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक आप ज़रूर बने रहें और वीडियो को लाइक और शेयर कर कर अपना सपोर्ट बनाए रहें। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करता हूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए फ्रेंड्स, हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि हमारा जो wrougth iron होता है या पिटुआ लोहा होता क्या है। तो पिटुआ लोहा जो है कि वास्तव में एक शुद्ध iron ही होता है। बात करें आपका जो wrougth iron होता है वो आपका जो प्योर प्योर iron होता है उसका एक शुद्ध रूप ही होता है। इसमें जो है स्लैग के बारीक धागे जो होते हैं एक दूसरे के समांतर जुड़े रहते हैं। तो इसको हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि जो हमारा पेटुआ लोहा होता है वास्तव में आयर ये जो हमारा एक शुद्ध iron ही होता है। इसमें जो स्लैग के जो बारीक धागे होते हैं वो एक दूसरे से समांतर जुड़े रहते हैं। अतः इस धातु को जब हम तोड़ते हैं तो धातु के जो रे रेशे होते हैं वो हमें फटन के रूप में दिखाई पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर बात करेंगे अब आपके जो wrougth iron का जो उत्पादन प्रोसेस होता है उसके बारे में कि किस प्रोसेस के तहत हमारा wrougth iron प्राप्त होता है। तो यहाँ पर जो आपका wrougth iron बनाने के फ्रेंड्स चार प्रोसेस होते हैं। पहला आपका होता है रिफाइनिंग होता है, दूसरा प्रोसेस का नाम आपका पडलिंग होता है, तीसरा आपका सिंगलिंग होता है और चौथा जो आपका प्रोसेस होता है रोलिंग प्रोसेस होता है। तो ये जो आपके चार प्रोसेस होते हैं wrougth iron के उत्पादन प्रक्रम में। अब इसका जो है उत्पादन प्रवाह आरेख भी आपके एग्जाम में बनाने को आता है, तो इसको देख लेते हैं कि हमारा उत्पादन प्रवाह आरेख बनता कैसे है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कच्चा लोहा लेते हैं। जो हमारा कच्चा लोहा होता है उसके बाद हम उसको क्या करते हैं, रिफाइनिंग करते हैं, मतलब उसका हम शुद्धिकरण करते हैं। उसके बाद आपका जो आता है पडलिंग करते हैं, इसी को हिंदी में बिलौना भी बोलते हैं। तो पडलिंग आप ज़्यादा सही है, इसको याद कर लीजिए। जब पडलिंग हो जाता है हमारा, उसके बाद इसका हम सिंगलिंग करते हैं, मतलब आपका इस इसको हिंदी में निपीड़न भी बोलते हैं। तो यहाँ पर पडलिंग करने के बाद आपका सिंगलिंग होता है, सिंगलिंग करने के बाद आपका जो अब प्रोसेस होता है उसके लिए आपका जो मेटल होता है आगे भेज दिया जाता है। उसके बाद सिंगलिंग होने के बाद वहाँ पर आपका रोलिंग प्रोसेस होता है और रोलिंग प्रोसेस होने के बाद आपका यहाँ पर Wrougth iron प्राप्त हो जाता है। तो अभी ये आपकी जो चार प्रोसेस होती हैं, जैसे मैंने आपको पहला प्रोसेस बताया रिफाइनिंग। तो रिफाइनिंग होता क्या है कि रिफाइनिंग प्रोसेस में क्रिया कौन सी की जाती है, अब इन चारों क्रियाओं में कौन-कौन से कार्य किए जाते हैं उसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो आइए हम पिग iron के प्रोसेस के बारे में पढ़ लेते हैं कि यहाँ पर जो हमारा पिग iron का सबसे पहला प्रोसेस होता है रिफाइनिंग करना। तो रिफाइनिंग के बारे में पढ़ लेते हैं। तो रिफाइनिंग में होता क्या है, तो सबसे पहले जो हम पिग iron लेते हैं इसको हम पिघला लेते हैं और पिघली धातु को क्या करते हैं कि वायु के तेज झोंके के साथ गुजारा जाता है तथा जो आपकी धातु होती है उसको ऑक्सीकरण करने हेतु वायु के पूर्ण संपर्क में लाया जाता है। कहने का मतलब है हमारा रिफाइनिंग प्रोसेस में क्या होता है कि हम पिग iron को क्या कहते हैं, पिघला लेते हैं। पिग iron को पिघलाने के बाद क्या करते हैं, वो जो हमारा iron पिघला हुआ होता है उसको वायु के तेज झोंके के साथ गुजारा जाता है तथा धातु को क्या करते हैं, ऑक्सीकरण करवाने हेतु जो आपका पिग iron होता है, जो पिग iron को हम वायु के संपर्क में क्यों लाते हैं, अब इसके बारे में भी जान लीजिए। क्योंकि जो इस प्रकार की जो वायु होती है उसमें ऑक्सीजन धातु के जो कार्बन और जो अन्य अशुद्धियाँ होती हैं कार्बन के साथ, उन्हें ऑक्सीकरण करके इन्हें धातु से अलग कर दिया जाता है। जाहिर सी बात है कि जब आपका यहाँ से मान लीजिए एयर जा रही है, तेज एयर जा रही है, तो यहाँ से आपका जब एयर प्रवेश करता है तो यहाँ पर जो आपका पिघला हुआ iron होगा जो आपका बह रहा होगा, तो उसमें क्या करते हैं, जब आपकी तेज हवा जाएगी तो क्या होगा कि जितने भी आपके अशुद्धियाँ होंगी वो इसी हवा के संपर्क से बाहर की ओर निकल जाती हैं, बाकी जो आपका मटेरियल बचता है वो यहाँ पर इकट्ठा कर लिया जाता है। इस प्रोसेस से क्या होता है कि आपकी जो अशुद्धि होती है वो हमारे धातु से अलग हो जाती है। और जब हम की सारी अशुद्धियाँ निकाल लेते हैं, इसके पश्चात हम, हम वहाँ पर पिघली धातु को मोल्ड में कास्ट कर कर रख देते हैं और धातु को हम तेज गति से ठंडा करते हैं, जिससे धातु हमारी भंगुर हो जाती है। अब इसको हम एग्जाम्पल के समझते हैं, जैसे हमारा कोई एक धातु है, इसका टेम्परेचर हमारा 800 या 900 डिग्री सेल्सियस मान लेते हैं, तो या नौ, 900 डिग्री सेल्सियस आपका इसका टेम्परेचर है। तो इसको क्या करते हैं रिफाइनिंग में, जो हमारी अशुद्धि होती है उसको निकालने के बद-, प-, निकालने के बाद इसको क्या करते हैं, तेज़ी से ठंडा करते हैं। मतलब आपका ये तो आप फ्लूइड में इसको डुबा दीजिए या आप इसको वाटर में डुब-, डुबा दीजिए। यदि आप गर्म वस्तु को वाटर में डुबा देते हैं तो उसमें क्या होता है, उसमें भंगुरता का गुण आ जाता है। तो यही आपका जो प्रोसेस है वो रिफाइनिंग प्रक्रिया में की जाती है। अब बात कर लेते हैं आपकी पडलिंग जो क्रिया होती है उसके बारे में।
यदि आप इसकी डेफिनेशन को नोट करना चाहते हैं तो नोट कर लीजिए, वीडियो डाउनलोड करके मैं आपको यहाँ पर इसकी जो डेफिनेशन लिखी कैसे जाएगी उसके बारे में बता दूंगा। तो रिफाइनिंग प्रोसेस में क्या होता है उसके बारे में पहले पढ़ लेते हैं कि इसकी डेफिनेशन लिखें कैसे, समझ लिया हमने। इसमें आप लिखिएगा कि इसमें पिग iron को पिघलाकर पिघली धातु को वायु के तेज झोंके के साथ गुजारा जाता है तथा धातु को ऑक्सीकरण हेतु वायु के पूर्ण संपर्क में लाया जाता है। वा इतना आप लिखेंगे। उसके बाद आप इसको भी ऐड कर सकते हैं कि इस प्रकार जो वायु की ऑक्सीजन होगी वो धातु के कार्बन तथा अन्य अशुद्धियों को ऑक्सीकरण करके इन्हें धातु से अलग कर देती है। कार्बन तथा अन्य अशुद्धियाँ निकालने के पश्चात हम क्या करते हैं कि पिघली धातु को मोल्ड में कास्ट कर कर रख देते हैं, जिससे धातु हमारी तीव्र गति से ठंडी हो जाती है, जिसके कारण हमारे धातु में भंगुरता का गुण आ जाता है। तो ये मैंने जितना भी लाइनें आपको बोली हैं ये आप नोट कर लीजिए, इसको आप एग्ज़ाम में लिखेंगे तो काफ़ी आपके लिए अच्छा होगा। सेकंड टाइप अब पढ़ लेते हैं प्रोसेस का, पडलिंग के बारे में जानते हैं कि पडलिंग होती क्या है। तो सिंपली से आपका पडलिंग में कुछ खास प्रोसेस होता नहीं है। इसमें क्या होता है कि रिफाइनिंग प्रोसेस से प्राप्त किया गया जो हमारा शुद्ध iron होता है उसको टुकड़े में तोड़कर हम एक परावर्तनी भट्टी में पिघला देते हैं। तो इसमें आप ये भी लिख सकते हैं। अब आपका थर्ड प्रोसेस आता है सिंगलिंग। अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं। इसी को हम हिंदी में निपीड़न के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर आपका जो अभी सिगलिंग नहीं पढ़ते हैं, अभी पढ़ते हैं पडलिंग के बारे में। पडलिंग में मैंने आपको अभी बताया कि इस प्रकार जो हमारा रिफाइनिंग से जो हमारा शुद्ध लोहा प्राप्त होता है उसको क्या करते हैं, iron के टुकड़ों में तोड़कर एक परावर्तनी भट्टी में पिघला देते हैं। लेकिन भट्टी में पिघलाने के बाद भी हमारा एक छोटा सा प्रोसेस होता है, उसके भी बारे में हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। जो हमारी पिघली धातु होती है या पिघली धातु में जो हमारी होती है उसमें क्या करते हैं हम, हेमेटाइट अयस्क जो है हाई टेम्परेचर पर वायु के तेज झोंके के साथ मिला देते हैं। जैसे हमने रिफाइनिंग प्रोसेस में अशुद्धियों को अलग करने के लिए जब हम हेमेटाइट को उच्च ताप में वायु के झोंके के साथ मिला देते हैं, उसके बाद जो लोहे में उपस्थित अधिकांश कार्बन की मात्रा होती है आपकी, वो कार्बनिक अम्ल में क्या होती है, कन्वर्ट हो जाती है। इस प्रकार जो हमारा प्राप्त लोहा होता है वो शुद्ध लोहे की गेंदों के रूप में एकत्र कर लिया जाता है। मान लोहे की गेंद के रूप में मतलब उसको हम राउंड शेप में एकत्र कर लेते हैं। अतः इन प्लास्टिक की तरह गेंदों को हमारा जो पडलिंग क्रिया होती है उन्हें पडलिंग गेंद के नाम से भी या पडलिंग बॉल के नाम से भी जानते हैं।
अब ये प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाता है। जो हमारा पडलिंग क्रिया होती है, इसको एक बार शॉर्ट में फिर समझ लेते हैं कि इस प्रकार की क्रिया में क्या करते हैं, iron को हम टुकड़े के रूप में तोड़कर क्या करते हैं, एक परावर्तनी भट्टी में डाल डाल देते हैं। परावर्तनी भट्टी में डालने के बाद इसको क्या करते हैं कि हेमेटाइट के उच्च, हेमेटाइट जो अयस्क होता है उसको उच्च ताप में वायु के तेज गेंदों के साथ उसमें, वायु के तेज झोंकों के साथ उसमें मिला देते हैं। इसके पश्चात जो लोहे में उपस्थित अधिकांश कार्बनिक पदार्थ की मात्रा होती है वो कार्बनिक अम्ल के रूप में परिवर्तित हो जाती है और इस प्रकार हमें शुद्ध लोहे की गेंदें प्राप्त हो जाती हैं। इन गेंदों को हम पडलिंग बॉल के नाम से भी जानते हैं। अब आपका यहाँ पर थर्ड प्रोसेस आता है। आपका अब जो थर्ड प्रोसेस होता है इसके बारे में जान लेते हैं। थर्ड प्रोसेस आपका है सिंगलिंग, इसको हम निपीड़न के नाम से भी हिंदी में जानते हैं। तो इस प्रोसेस में क्या होता है कि पडलिंग से जो हमारी गेंदें प्राप्त होती हैं लोहे की, उन्हें क्या करते हैं कि हथौड़े से पीटकर उसमें चिपकी जो राख होती है उसे सिडर अलग कर लेते हैं। जो राख तथा सिडर हमारी जो चिपकी हुई होती है लोहे की गेंदों पर, हथौड़े के पीटने के बाद उसको हम अलग कर लेते हैं तथा गेंदों को एक दूसरे के साथ जोड़ लेते हैं और उनका ब्लूम बना लेते हैं, मतलब कि उनका जोड़ा बना लेते हैं। गेंदों को जोड़कर, जो गेंदें हम जोड़कर बनाते हैं उनका मैक्सिमम भार 100 या 150 किलोग्राम तक के बीच में रखा जाता है। तो यहाँ पर आपकी सिंगलिंग भी प्रोसेस समाप्त हो जाती है। आपका लास्ट प्रोसेस आता है रोलिंग। तो रोलिंग के प्रोसेस के बारे में जान लेते हैं कि जो हमारा रोलिंग प्रोसेस यहाँ पर आपका आता है, आपकी तीन जो प्रोसेस हैं कंप्लीट हो चुकी हैं, रिफाइनिंग, पडलिंग, सिंगलिंग और आपका लास्ट प्रोसेस आता है रोलिंग। तो इस प्रक्रिया में क्या होता है कि ब्लूमों को क्या करते हैं, खांचेदार बेलनों में से हम गुजारते हैं तथा उन्हें लंबी छड़ों में बदल दिया जाता है। जो हमारे ब्लूमें होती हैं बड़ी-बड़ी, जो हम गेंदों को जोड़कर बनाते हैं, उसको क्या करते हैं कि जो हमारे जो खांचेदार रोलर्स होते हैं या बेलन होते हैं उसी में से गुजार कर उन्हें लंबी छड़ों के रूप में बदल लिया जाता है और जिनको पिघलाकर तथा बेलन कर कर उसमें सुधार कर लिया जाता है। तो आपका ये जो रोलिंग प्रोसेस होता है इसके बारे में एक बार फिर से हम आराम से समझ लेते हैं कि यह एक ऐसी प्रक्रिया होती है कि जिसमें हमारे सिंगलिंग से प्राप्त गेंदों को क्या करते हैं कि रोलर्स, जो हमारे खांचेदार रोलर्स होते हैं उसमें उस उसमें से गुजारा जाता है तथा उन्हें लंबी छड़ों के रूप में हमें उसे बदल लेते हैं, जिसको पिघलाकर तथा बेलन करके हम सुधार कर लेते हैं। और ये जो आपकी क्रिया कंप्लीट हो जाता है रोलिंग प्रोसेस, तो हमें यहाँ पर Wrougth iron के प्राप्ति हो जाती है।
तो ये था फ्रेंड्स प्रोसेस आपका Wrougth iron, जो आपका Wrougth iron था उसका उत्पादन प्रवाह आरेख। फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि कोई भी वीडियो डालो तो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you friends for watching this video. Meet you on next videos.